एक जो होता है sliding mesh, दूसरा constant mesh और तीसरा जो है आपका synchro mesh तो दोस्तों यहाँ पे यह जो tractor है, सोना लिखा का, पच्पन HP का इसमें constant mesh gearbox है, तो यहाँ पे देख सकते हैं, CM लिखा हुआ है तो दोस्तों constant mesh के पहले जो पुराने जमाने में आता था, वो sliding mesh वो उसमें क्या होता था, कि आवाज बहुत आता थी, खर-खर बोलता था, जब उसके उपर ring जो gear की ring एक दूसरे पे जब चड़ती है उपर की, तो उसके बाद जो है constant mesh आने लगा sliding mesh बंद होने के बाद, बहुत कम use होता है sliding mesh तो constant mesh इसमें use हुआ है, इसके बाद दोस्तो जो और technology बढ़ गई, वो है synchrome mesh gearbox, अभी जो latest में अभी ज़्यादा तर नए बड़े टेक्टर में 50 HP के उपर चल रहा है और दोस्तो एक चीज़ ज़रूरी कि constant mesh जो है, उसको kolar shift भी कहते है जैसे कि John Deere में वगेरा use होती है तो दोस्तो यही तीन टाइफ होते हैं gear में, sliding mesh, constant mesh और synchrome mesh तो दोस्तो gear box के वारे में जानकार आपको कैसे लगी, comment में ज़रूर बताई और चैनल को subscribe करना ना बूलिएगा